हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज के हमारे इस यूट्यूब वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं DOMS industries ipo के बारे में। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं इस IPO की डेट्स एंड डिटेल्स को, इस IPO के फाइनेंस को, एंड फिर हम देखेंगे GMP को। फिर लास्ट में हम इस वीडियो में एनालाइज करेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप करिए देखिएगा, क्योंकि अगर आप कोई भी चीज़ स्किप करेंगे तो हो सकता है कि आप इस वीडियो से रिलेटेड मेजर टर्म्स, मेजर चीज़ स्किप कर दे। तो इस वीडियो को बिना स्किप करिए देखिएगा। और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना, ताकि जिससे मुझे मोटिवेशन मिले आप लोगों के लिए इसी तरह की और वीडियोस बनाने का। तो चलिए शुरू करते हैं इस IPO की डेट्स एंड डिटेल्स से लेके। ये जो IPO है वो ओपन होने वाला है 13 दिसंबर 2023 को और क्लोज होगा 15 दिसंबर 2023 को। अब वैसे जो तो यहाँ पे जो बेसिस ऑफ अलॉटमेंट की जो डेट दे रखी है कि आपको जो IPO है वो अलॉट होगा या हुआ है या नहीं, वो हमें इंटीमेशन कब मिलेगी, वो 18 दिसंबर दे रखी है। पर अभी 1 जनवरी से एक डी थ्री रूल लागू हुआ है, उसके मुताबिक अगर जो भी इंटीमेशन है कि आपको IPO अलॉट हुआ है या नहीं, उसकी इंटीमेशन आपको जब ये IPO क्लोज होने वाला है उसके नेक्स्ट डे ही मिल जाएगी। जैसे कि IPO 15 दिसंबर 2023 को क्लोज होगा तो आपको इसकी इंटीमेशन 16 दिसंबर 2023 तक मिलने की संभावना है। इसमें जो इनिशिएशन ऑफ रिफंड दे रखा है वो 19 दिसंबर 2023 दे रखा है। जनरली आपको जो रिफंड है वो भी उसी डेट को ही मिल जाएगा जिस दिन आपको इंटीमेशन आएगी। बाकी जो इसकी लिस्टिंग डेट है वो दे रखी है हमने दिसंबर 2023 की, यानी कि 20 दिसंबर 2023 को ये जो शेयर है मार्केट में लिस्टेड होगा। बाकी जो इसका हमें प्राइस बैंड दे रखा है वो दे रखा है 750 टू 790 रुपीज़ पर शेयर का। एक लोट 18 शेयर का होगा। इसका जो टोटल इशू साइज़ है वो दे रखा है 1200 करोड़ का, जिसमें से फ्रेश इशू 350 करोड़ का है एंड ऑफर फॉर सेल 850 करोड़ का है। अगर कोई मतलब इस डोम्स का कोई एम्प्लॉय है तो उसको डिस्काउंट मिलेगा, कितने का मिलेगा, 75 रुपीज़ पर शेयर का उसको डिस्काउंट मिलने वाला है। अगर आप रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करते हैं तो आपको मिनिमम एक लोट के लिए अप्लाई करना होगा, जिसका अमाउंट होगा 14,220 का। और अगर आप रिटेल कैटेगरी में मैक्सिमम के लिए जानना चाहते हैं कि आप मैक्सिमम कितने लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं तो आप 14 लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसका अमाउंट होगा 1,99,080 रुपये का। बाकी अगर आप S H N I category से मिनिमम लोट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप मिनिमम 15 लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और मैक्सिमम 70 लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम लोट का अमाउंट होगा 2,13,300 का और मैक्सिमम लोट का अमाउंट होगा 9,95,400 का। अगर आप B H N I category से अप्लाई करते हैं तो आप मिनिमम सेवेंटी लोड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सेवेंटी वन लोड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसका अमाउंट होगा दस लाख नौ हज़ार छः सौ बीस का। बाकी इसकी जो शेयर होल्डिंग है वो प्री इशू है five crore sixty two lakh fifty thousand two eighteen की, और शेयर होल्डिंग जो पोस्ट इशू रहने वाली है वो रहेगी six crore sixty eight thousand five ninety eight की। बाकी हम इसका IPO का रिजर्वेशन देख लेते हैं कि इसमें रिजर्वेशन कितना कितना रखा रख रखा है। क्यूआईबी शेयर के लिए रख रखा है सेवेंटी फाइव परसेंट का, रिटेल कैटेगरी के लिए रख रखा है टेन परसेंट का, एच एन आई कैटेगरी के लिए कर रखा है पंद्रह परसेंट का, यानी कि क्यूआईबी के लिए सेवेंटी फाइव परसेंट, रिटेल के लिए ten percent and N I I H N I category के लिए फिफ्टीन परसेंट का IPO का रिजर्वेशन रखा गया है। बाकी इसकी जो शेयर होल्डिंग है प्री इशू वो हमें जो दे रखी है वो अभी हंड्रेड परसेंट है। जब ये IPO इशू हो जाएगा, जब ये IPO अलर्ट हो जाएगा तो इसकी जो शेयर होल्डिंग होगी पोस्ट इशू वो seventy four point nine seven percent रह जाएगी। तो ये तो थी IPO की डेट्स एंड डिटेल्स की। अब बात करते हैं इस IPO के फाइनेंस की। इस कंपनी के हमारे पास तीन साल के फाइनेंस दे रखे हैं, 2021, 2022, 2023 एंड 30 सितंबर 2023 तक की हम का भी हमारे पास फाइनेंस का डाटा है। इसमें हमें assets, revenue, profit after tax, net worth, reserve and surplus and total borrowings दे रखी है। अब हम देखते हैं कि इसमें इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज हो रहा है। तो जो एसेट्स है वो इंक्रीज होना चाहिए और ये जो अमाउंट है हमें दे रखा है इन करोड़ में। तो इसका जो एसेट्स है 2021 में four fifty seven point fifty fifty two था, जो बढ़कर four ninety seven point four six हो गया, फिर बढ़कर four six thirty nine point seven eight हो गया और जो तीस सितंबर में तो ऑलरेडी एक्सिट कर चुका है eight twenty nine point four six का। तो ये लगातार इंक्रीज हो रहा है, तो ये हमारे लिए अभी एक प्लस पॉइंट है। इसी तरह रेवेन्यू देखें तो ये चार सौ आठ था, बढ़ के छः सौ छियासी हो गया, फिर बारह सौ सोलह बारह सौ सोलह हो गया, तो ये भी लगातार इंक्रीज हो रहे हैं, तो ये भी हमारे लिए प्लस पॉइंट है। नेट प्रॉफिट जो हम देखें, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, वो 2021 में, मार्च 2021 में नेगेटिव था 6.03 का, जो बढ़कर 2022 में 17.14 का हो गया, मार्च में 2023 में 102.87 का हो गया। तो ये वैसे तो मार्च में तो नेगेटिव था, पर ये जो है लगातार बढ़ रहा है, तो ये हमारे लिए एक तरह का क्या है, प्लस पॉइंट है। बाकी नेटवर्थ की बात करते हैं तो नेटवर्थ भी हमें लगातार इंक्रीज ही देखने को मिल रही है, तो ये भी क्या हो रहा है, लगातार इंक्रीज हो रही है, तो ये भी हमारे लिए एक तरह का प्लस पॉइंट है। रिजर्व एंड सरप्लस भी हमारे लगातार देखा है तो हम इंक्रीज हो रहे हैं, तो ये भी हमारे लिए क्या है, एक तरह का प्लस पॉइंट है। बोरोइंग्स कम होनी चाहिए तो ही हमारे लिए प्लस पॉइंट होगा, अदरवाइज ये हमारे लिए नेगेटिव होगा। पर यहाँ पे जो बोरिंग्स दे रखी है यहाँ पे लगातार ये इंक्रीज हो रही है, तो ये हमारे लिए क्या है, नेगेटिव पॉइंट है। तो इसको जब हम डिसाइड करेंगे कि हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं, तो इस पॉइंट को हम, हम कवर करेंगे, इस पॉइंट को हम मद्देनज़र में रखेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो ये तो थे हमारे इस कंपनी के फाइनेंस की डिटेल। एक चीज़ और देख लेते हैं कि जैसे कि इसमें बता रखा है कि जो इसकी रेवेन्यू है और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो 2023 में 2022 के कंपैरिजन में कितने बढ़े हैं। तो रेवेन्यू 2023 में 2022 के कंपैरिजन बढ़ा है 77.28 का और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बढ़ा है 500.18% का 2023 में 2022 के कंपैरिजन में इतना बढ़ा है। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, क्योंकि देखें तो हम जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो थ्री डिजिट में बढ़ा है और जो रिवेन्यू है वो सेकंड टू डिजिट में बढ़े हैं। तो ये इस तरह का हमारा पॉइंट है। तो हम जब हम डिसाइड करेंगे कि हमें इस IPO में अप्लाई करना है या नहीं, तो ये जो है ये सारी चीज़ें हमारे आगे जाके काम आने वाली है। तो बात करते हैं इस कंपनी के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की। अगर हम देखें इसकी, इसका जो मार्केट कैपिटल है वो दे रखा है four thousand seven ninety three point seventy seven crore का एंड पी दे रखा है forty three point one nine का, जो यहाँ पर भी forty three point one nine का दे रखा है। और ये जो मार्केट कैपिटल है four thousand seven ninety three point seven seven का दे रखा है। बाकी आर ओ ई दे रखा है हमें thirty three point five four percent का, आर ओ सी ई दे रखा है thirty three point three one percent का, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो zero point two eight का, E P S eighteen point two nine का, रिटर्न ऑन नेटवर्थ 28.39 का। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि जो R O C and R O C E ये अगर 15 से 20% के बीच में होते हैं या उससे ज़्यादा होते हैं तो ही हमारे लिए प्लस पॉइंट है, तो ही हमें इस IPO को इन्वेस्ट करने का सोचना चाहिए। तो यहाँ पर हम देखें तो ये आर ओ ई हमारे 20% से ज़्यादा है, मतलब 15 से 20% से ऑब्वियसली ज़्यादा ही है। आर ओ सी भी हमारे ज़्यादा है। और डेप्ट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो ये अगर एक से कम होता है ना तो ही बेस्ट है, अदरवाइज़ ये हमारे लिए एक तरह का नेगेटिव पॉइंट होगा। तो यहाँ पे जो हमें डेप्ट टू इक्विटी रेशियो दे रखा है वो एक से कम है, तो ये हमारे लिए एक तरह का प्लस पॉइंट है। तो इसको हम कंसीडर करेंगे जब हम अप्लाई करने के डिसीजन पे आएंगे कि हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। तो इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि हम एनालाइज करें कि हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं, इस पूरी चीज़ों को कंसीडर करने के बाद। और अगर आप अभी तक हम आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप इस तरह की वीडियो से अपडेटेड होते रहे। हाँ, एक बात और मैं आपको बता दूं कि ये तो मैं अभी फुल डिटेल लेकर आई हूँ, पर जैसे कि जो IPO है जब भी इसकी लास्ट डेट होती है किसी भी IPO की तो उसके एक दिन पहले मैं आप लोगों के लिए एक शॉर्ट वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें मैं सब्सक्रिप्शन स्टेटस एंड GMP के बारे में बात करूँगी, जो अपडेटेड GMP होगा उसके बारे में बात करूँगी। फिर हम उसमें वापस एनालाइज करेंगे कि क्या हमें उन सबको देखते हुए IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। ये तो है फुल डिटेल जिसको फर्स्ट डे पे अप्लाई करना है, जिसको फुल डिटेल, बहुत सारे लोग होते हैं जिसको फुल डिटेल चाहिए कि भाई इसके फाइनेंस क्या है, बहुत सारी चीज़ें जानने के बाद ही वो अप्लाई करते हैं, तो ये मैंने उनके लिए बनाई है। पर अगर जो लास्ट डे तक इंतज़ार करते हैं किसी भी IPO में अप्लाई करने के लिए तो उसके लिए मैं एक शॉर्ट वीडियो लेकर आऊँगी, आप वहाँ से जाके उसे देख सकते हैं। पर उसके लिए आपको हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करना होगा ताकि आप उन वीडियो से अपडेटेड रह सकें। तो ये तो हो गए हमारे कंपनी के फाइनेंस के लिए। अब हम चलते हैं कंपनी के GMP के बारे में बात करने।
अब इस कंपनी के GMP की बात करें तो इस कंपनी का जो GMP है दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, पाँच तारीख, छः तारीख तक नील था, बिल्कुल भी GMP शो नहीं हो रहा था। सात तारीख को ये जो सात बारह दो हज़ार तेईस को इसका GMP sixty point eight nine percent show हो रहा है। ये जो GMP है वो सात दिसंबर 2023 तक का है। इसके आगे अगर कोई भी अपडेशन आती है GMP में, डे डे टू डे हम हर जो डे टू डे है GMP में हमेशा अपडेशन आती रहती है। तो मैं इसकी जो GMP में जैसे ही कोई भी अपडेशन आएगी तो मैं इसकी डेली अपडेशन की वीडियो नहीं लाऊंगी। मैं इस IPO के एक दिन क्लोज होने से पहले एक वीडियो की अपडेशन लेके आने वाली हूँ, वहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं कि आपको इस IPO में अप्लाई करना चाहिए GMP के बेसिस पे। जो GMP के बेसिस पे IPO में अप्लाई कर सकते हैं तो उनके लिए मैं एक तीन चार मिनट की ही वीडियो होगी, तो वो आप आसानी से फटाफट से देख सकते हैं एंड फटाफट से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको उस IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। तो ये तो था अभी तक का 60.89% का GMP, यानी कि 481 का GMP. जैसे कि हमने इस वीडियो में IPO की डेट्स एंड डिटेल्स देख ली, ठीक है। इसके अलावा हमने इसकी फाइनेंस देखे, फिर हमने GMP देख लिया है। तो ये जो चीज़ थी डेट में हमें पता नहीं लगेगा कि हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, तो आपको इन्फॉर्मेशन थी कि आप कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं, कितने का प्राइस होने वाला है, कितने मिनिमम में मैक्सिमम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फाइनेंस हमने ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी चीज़ के, किसी भी IPO में, किसी भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने से पहले हमें उस कंपनी के फाइनेंस के बारे में जानना ज़रूरी होता है। और एक GMP है जो हमें डिसाइड करवाता है कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। तो फाइनेंस तो इसके वेल एंड गुड थे, GMP भी इसका सिक्सटी पॉइंट पॉइंट समथिंग जो जो सिक्सटी से ज़्यादा बता रहा है, तो ये भी वेल एंड गुड था। तो वैसे तो हम देखें तो इस IPO में कोई रिस्क फैक्टर नहीं है, पर जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ हर स्टॉक मार्केट एक रिस्क होता है। आज यहाँ है तो कल वहाँ है, कभी भी ऊपर से नीचे जा सकता है, तो हम इसका कोई गारंटी नहीं दे सकते हैं। पर हाँ, अभी तक तो इसके जो टर्म्स है वो आ, सही बता रहे हैं। तो मैं तो वैसे तो इसमें IPO में अप्लाई करने वाली हूँ, पर मैं अभी अप्लाई नहीं करूँगी, मैं इसका लास्ट डे तक इंतज़ार करूँगी। लास्ट डे तक इसका GMP कितना जाता है, इसके अगर जो मार्केट में कोई न्यूज़ आती है इस इस IPO से लेकर, इस कंपनी से लेकर, तो फिर ही मैं डिसाइड करूँगी कि क्या मुझे इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। और मैं इसकी अपडेशन की वीडियो भी लेकर आऊँगी आप लोगों के लिए कि आपको इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो आप इस वीडियो को दे उन वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, ताकि आप भी अपडेटेड रह सके हर वीडियो से और आप डिसाइड कर सकें कि क्या आपको इस IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना। Thank you so much for watching my video. Thank you.